नमस्कार दोस्तों, Competition Community के इस Online प्रेटफर्म पर आपका स्वालत है, मैं हुरुन सिंग और आप मेरे साथ भारती से इंधान इंवराज वर्षा से संबन्दित कुछ महत्पूर टॉपिक्स पे चर्चा कर रहे हैं, हमने इसके पहले वीडियो में उच्टम न्यालय के संबन्द में एक उच्टम चर्चा की थी, आज हम इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, तो देखिए, उच्टम न्यालय में सपत, जो न्यायधीस हैं उच्टम न्यालय के, वे सपत किसका कार लेते हैं? सपत किसका न्यायधीस होगा? तो उचतम न्यालाय के न्यायधीसों को सपद दिलाई जाती है भारत के राश्पती के द्वारा भारत के राश्पती उचतम न्यालाय के न्यायधीसों को सपद दिलाते हैं क्या केवल राश्पती सपद दिला सकते हैं तो राश्पती या राश्पती के द्वारा अधिकृत कोई व्यक्ति क्या कर सकता है? न्याधीसों को सपत दिला सकता है. वर्तमान में क्या हो रहा है? वर्तमान में जो भारत के मुख्य न्याधीस होते हैं. मुख्य न्याधीस, अन्य न्याधीसों को सपत दिलाते हैं. अन्य न्याधीसों को सपत दिलाते हैं. और भारत के मुख्य न्याधीस. तो ये सपत के संबन में न्याधीसों को सपत राश्पती दिलाएंगे या राश्पती दोरा अधिकृत कोई व्यक्ति दिलाएगा. अब नियाधिसों का कारेकाल कितनी वर्स का होता है अब इसे एक प्रश्ण के रूप में हम देखते हैं कि नियाधिसों का कारेकाल कितनी दिन का होता है तो मैं अगर आपसे प्रश्ण के रूप में पूछ उँँ कि उचतम नियालाएकि नियाधिस का कारेकाल 5 वर्स और 65 वर्स की आयू वर्स आयू या फिर छै वर्स और 65 वर्स की आयू या फिर कारेकाल नहीं केवल 65 वर्स की आयू या फिर इन में से कोई नहीं हूँ इन में से कोई नहीं इसका उतर आप कमेंट बॉक्स पे दे सकते हैं कारेकाल जा होता है उचतम न्याले के नियादीश का तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि उचतम न्याले के नियादीश जो होते हैं उनका कारेकाल निश्चित नहीं होता उनमें केवल रिटायर्मेंट की आयू जी गई है वो भी कितनी 65 यर 65 साल की उम्र तक अगर कोई नियाधिस बनता है तो वह 5 साल या 6 साल के लिए नहीं बनता वह बनता है 65 वर्ष की आयू तक के लिए अगर उसके मृत्यू या उसके प्रत्से नहीं हटाया जाता तो वह अपनी 65 वर्ष की आयू तक उच्चतम न्यालय का न्याधिस रहेगा. अगर आपसे पूछा जाए उच्च न्यालय के सम्वन्द में, उच्च न्यालय के सम्वन्द में, उच्च न्यालय में जो न्याधिस होगा, वह 62 वर्ष की आयू तक होता है. यानि कि 5 वर्स, 6 वर्स इस तरीके के कारेकाल नहीं होते हैं तो आप ध्यान रखे क्योंकि ज़्यादातर पदों में ये देखने को मिलता है तो हम वहाँ पे confused हो जाते हैं कि हो सकता है इसका भी 5 वर्स या 6 वर्स हो तो Supreme Court के जजज होते हैं उनका कोई निस्त कारेकाल नहीं होता है उनको क्या होते हैं 65 वर्स की आयू तक रहते हैं चलिए अब आगे समझते हैं आगे है कि अब इनको अगर पद से हटाना है अगर Supreme Court के जजजेस को हटाना है तो सबसे पहले बात आयजे जाएगे कि हटाना है तो हटाने का आधार क्या होगा आधार अगर मैं इसे भी आपके सामने options के रूप में रिखूँ कि पहला है समिन्हान का उलंगन अगर ये समिन्हान का उलंगन करते हैं समिन्हान का उलंगन तब इनको हटाया जा सकता है या साबित कदाचार साबित कदाचार एवं आच्छमता के आधार पर इनको हटाया जा सकता है या थर्ड एक और दो दोनों एवं दो दोनों के आधार पर या फोर्थ इन में से कोई नहीं इन में से कोई नहीं इन में से कोई नहीं देखिए सुप्रीम कोट के जज का हटानी का आधार क्या पोगा समिन्धान का उलंगन करने करने इसको हटाया जा सकता है साबित कदाचार या अच्छमता के आधार पर इसको हटाया जा सकता है दोनों के कारण हटाया जा सकता है या इन में से कोई नहीं यानि समिन्हान में इस सम्वन्द में उल्लेक नहीं है क्या है इसमी बार तो देखे इस बात का ध्यान रखे कि सुप्रीम कोट के जज को केवल हटाने का आधार यह साबित कदाचार या आच हमता के आधार पर हटाया जा सकता है। तो इस बात को बहुतर तरीके से आप याद रखीगा, अब हटाने की प्रक्रिया कैसे होती है, लेखें, प्रक्रिया स्टार्ट हो सकती है दोनों ही जगहों से, याने संसत के दोनों सदनों से प्रक्रिया क्या हो सकती है, प्रारम हो सकती है, दोनों सदनों, दोनों सदनों में किसी भी सदन से पहले यह प्रक्रिया पारम हो सकती है अगर यह प्रक्रिया लोग सभा में स्टार्ट करनी है तो लोग सभा के सौ सदस्य अपने अध्यच को लिखित रूप में ऐसा देंगे कि राश्पती कर कदाचाल या अच्छमता का आरोप लगाएंगे बे और सौ सदस्य अपने सभा पती को ऐसा पत्र लिखिएंगे अपने अध्यच को लोग सभा में अध्यच को और राज सभा के केस में राज सभा में राज सभा के पचास सदस्य अगर राजस्भा में पहले स्टार्ट हो रहा है दो 50 सदस अपने सभापती को ऐसा पत्र लिखेंगे ठिक, अब मेरा प्रश्न यहां पर यह है कि लोग सभा के 100 सदस और राजस्भा के 50 सदस अपने अध्यच और सभापती को उचतम नयाले के 90 को हटाने के लिए लिखित रूप में आविदन करेंगे यह लिखा कहां पर गया है यह यह बाते हैं कि सौ सदस्थ लिखित रूप में देंगे पचास सदस् meditation देंगे राज सभा के यह लिखा कहां गया है पहला समिनहान के अनुचेद समिन्हान के अनुच्छेद 124 में या फिर समिन्हान के अनुच्छेद 126 में या फिर समिन्हान के अनुच्छेद 128 में या फिर इन में से कोई नहीं इन में से कोई नहीं देखें, हमने ये कहा, ये सिंपल सी बात है, कि लोकसभा के सौसदस, राजसभा के सौसदस, जहां भी पहले सदस, क्या होना है सुप्रीम कोट के जज़ को हटाना है, वहां कि इतने सदस अपने अध्यच को यह आवेदन करेंगे, पर यह बात लिखी कहा गई है, तो ध्यान न्याधीस जाच अधिनियम, न्याधीस जाच अधिनियम 1968 बनाया गया, और इस न्याधीस जाच अधिनियम में यह बताया गया है, कि लोकसभा के सौसदस, या राजसभा के पचास सदस, लिखित रूप में अपने अध्यच और सभापती को ऐसा आवेदन देते हैं, तो क् सकते हैं अध्यच या सभापती देखें इस कंडिशन में होगा क्या कि अगर ऐसा प्रस्ताव देखें अध्यच और सभापती इस प्रस्ताव को शिवकार भी कर सकते हैं और आशिवकार भी कर सकते हैं यदि इस प्रस्ताव को शिवकार करते हैं अगर उन्होंने शिवकार किय तो क्या बनेगी एक बनेगी जाच समिती, एक बनेगी जाच समिती, अब इस जाच समिती में कौन होगा, तेकि इस जाच समिती में होंगे तिन लोग, एक मुख्य नयाधिस, भारत के मुख्य नयाधिस होगा, अगर मुख्य नयाधिस के उपर लग रहा है आरोप, तो कोई अ पर लग रहा है तो कौन होगा भारत के मुख्य न्यायधिस एक होंगे यह देखिए कहा के होंगे उच्छ तम न्यायालाइके उच्छ तम न्यायालाइके दूसरे होंगे उच्छ न्यायालाइके मुख्य न्यायधिस किसी भी उच्छ न्यायालाइके मुख्य न्यायधिस और थर्ड कोई विधी व्यक्ता जो विधी का विशेशग्य होगा वह एक व्यक्ति होगा तो ये तीन लोगों की एक जाँच समीती बनेगी किस अधार पर जब लोकसभा के सौ या राजसभा के पचास सदस्यों ने ऐसा अपने अध्धच और सभापती को कहा ऐसे सा अरोप लग सकता है कदाचार का या फिर अचंता का अगर वो इसको क्या करते हैं ये स्युकार करते हैं कि हाँ उनके उपर जो आरोप लगाया गया है उसमें सत्यता है तब यह प्रक्रिया स्टार्ट होगी कहां पर संसद में अब यह प्रक्रिया कहां स्टार्ट होगी सं संसद में स्टार्ट होगी ठीक अब प्रशन यह है कि संसद में यह प्रस्ताओ किस प्रकार पास होना चाहिए कुल सदस्यों के कुल सदश्यों के कुल सदश्यों के बहुमत से अगर उचितम नयाले के नयाधिस को टाना है तो संसद में यह बस्ताओं कैसे पास होना चाहिए कुल सदश्यों के बहुमत से या कुल सदश्यों के के दो बटा तीन बहुमत से या फिर या फिर कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित और मद्दान करने वालों का दोती हाई इससे पास होगा या फिर इन में से कोई नहीं इन में से कोई नहीं देखिए हमने कहा था कई जगा यह लिखा रहता है उचतम न्याले के नियाधीसों को महाभ्योग की प्रक्रिया से हटाते हैं तो यह महाभ्योग जैसी प्रक्रिया नहीं है यहाँ पर राश्पति के उपर जो महाभ्यो लगता है अगर यह पहस्ता और दोनों सदनों में पास हो जाता है तब किसी उचतम नियाले के नियाधिस को हटाया जा सकता है तो इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे कुल सदस्चों का वहुमत उपस्तित और मद्दान करने वालों का दो तिहाई जबकि राष्पति के केस में कुल सदस्चों का दो तिहाई वहुमत से क्या होते हैं हटाया जाता है राष्पति को तो यह राष्पति की कंडिशन है और यह क्या है नियाधिस की कंडिशन है हटाने की तब एक बात और ध्यान रखिएगा कि भारत के समिधान का अनुच्छेद 130 कहता है कि जो भारत का उच्छतम न्याले होगा वह दिल्ली में होगा. अनुच्छेद 130 कहता है कि उच्छतम न्याले कहा होगा? दिल्ली में होगा. क्या अन्य किसी जगह पर उच्छतम न्याले हो सकता है? या उसकी सुनवाई हो सकती है? तो इसका जवाब है हाँ, ऐसा हो सकता है. ऐसा हो सकता है. अब बात यह है कि अन्य जगह पर भी उच्छतम न्याले की सुनवाई हो, यह कौन इधारित कर सकता है? कौन दूसरी जगह भी उच्छतम न्याले लगा सकता है? राश्च्छपती? ऐसा कर सकता है? या फिर मुख न्याएधिस ऐसा कर सकते हैं, या फिर राश्पती की सलापर, राश्पती की सलापर, या फिर मुख न्याएधिस की सलापर, मुख न्याएधिस की सलापर, राश्पती, ऐसा कौन कर सकता है? इस प्रश्पती का भी जवाब आप कमेंट बॉक्स पे दे सकते हैं, देखें, अन्य जगह उचत्म न्यालाय सुनवाई हो सकती है, या कैसे हो सकता है? तो यहां होगा, राश्पती ऐसा नहीं करेंगे, मुख न्याएधिस अपने अकेले ऐसे नहीं करेंगे, राश्पती की सलापर ऐसा कारे कौन करेगा? मुख न्याएधिस करेंगे, तो यहां पर यह उप्चन सही होगा, ना कि मुख न्याएधिस के सलापर राश्पती, लेकि कोश्चन में इसी तरीके के बनते हैं, जहां पर आपको छोटी-छोटी बातों में कन्फूज करने का प्यास जया जता है, तो इस बात का ध्यान दे कि राश्पती सलाह देंगे और उस आधार पर मुख न्याएधिस किसी और जगा उच्टम न्याले की बेंच लगा सकते हैं, वहां नेने दे सकते हैं, तो यह कुछ और बाते थे जो हम उच्टम न्याले के संबंद में देखी, आगे की वीडियो में और इसी प्रकार के जो कंफ्यूज करने वाले पॉइंट है, जहां पर इजामनर हमें गल्गिया कराने का प्रयास करता है, वैसे पॉइंट को हम समझते रहेंगे, धन्यवाद.